Hello everyone, welcome to my YouTube channel. Jharkhand GK के 40 क्वेश्चंस को यहाँ अभी हम लोग डिस्कस करने वाले हैं, तो इस क्लास को स्टार्टिंग से लेकर के एंड तक कंप्लीट देखना, ओके। और इसी चैनल पर बहुत सारे प्रैक्टिस सेट्स को हम लोगों ने डिस्कस किया हुआ है, तो आप लोग चैनल पर विजिट कर लीजिएगा। पहला हमारा क्वेश्चन है, गणतंत्र दिवस 2023 के अवसर पर दिल्ली में आयोजित राष्ट्रीय कार्यक्रम के झारखंड की झांकी का थीम क्या था? तो थीम क्या था? बाबा धाम परिसर। नेक्स्ट है, हाल ही में झारखंड के किस डैम में तीन दिवसीय एडवेंचर स्पोर्ट्स का आयोजन किया गया? वो डैम का नाम हमें बताना है, तो गैतलसूद डैम। और ये कहाँ पर है? रांची जिले में स्थित है, है ना। कौन सी नदी पर? स्वर्णरेखा नदी पर। तो देखो, स्वर्णरेखा नदी पर ना तीन डैम है, एक तो रांची में गैतलसूद डैम और सरायकेला खरसावां में चांडिल डैम और पूर्वी सिंहभूम में गालूडीह डैम है। और ये जो गैतलसूद डैम है इसकी निर्माण की गई थी 1971 में। और जो भी मैं ऑरली बताऊंगी उसको नोट डाउन करते हुए चलेंगे। नेक्स्ट है, स्वच्छ विद्यालय स्वच्छ बच्चे अभियान 2022 का शुभारंभ किनके द्वारा किया गया? राइट आंसर इसका होगा हेमंत सोरेन और जगरनाथ महतो का। आप लोग एक बार विजिट करते रहिएगा कि एडमिट कार्ड कब निकलेगा, है ना। JSSC CGL का एक दो दिन में निकल ही जाएगा। नेक्स्ट है, नागपुरी गीतों की काव्य रचना लेखक कौन है? राइट आंसर होगा डॉक्टर कुमारी बासंती। नेक्स्ट है, अन्नपूर्णा योजना के अंतर्गत उन लोगों को केंद्रीय सहायता प्रदान की जाती है जिनकी उम्र सीमा डैश है। तो उम्र सीमा कितनी होनी चाहिए? राइट आंसर होगा option B sixty five years. Next है, धनबाद स्थित लिलोरी मंदिर किस देवी को समर्पित है? माँ काली है, माँ दुर्गा, माँ लक्ष्मी, माँ सरस्वती। तो धनबाद में स्थित है लिलोरी मंदिर, पहले इस चीज़ को याद करेंगे। यहाँ पर माँ काली को समर्पित है और इस मंदिर में माँ काली की प्रतिमा तो है ही, और इसकी स्थापना हम देख लेते हैं कब है। 800 वर्ष पूर्व मध्य प्रदेश के में एक जगह है रीवा करके, तो रीवा के राजघराने से संबंधित करतासगढ़ के राजा सुजन सिंह ने इसकी स्थापना कराई थी। और ऐसा माना जाता है कि इस मंदिर में प्रतिदिन पशु बलि दी जाती है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, झारखंड सरकार द्वारा नक्सलियों को मुख्य धारा में जोड़ने के लिए कौन सा अभियान चलाया जा रहा है? राइट आंसर इसका होगा ऑप्शन डी जो कि ऑपरेशन नई दिशा। नेक्स्ट है, महेशपुरी, महेशपुर की रानी सर्वेश्वरी का संबंध, सर्वेश्वरी के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? इन्होंने पहाड़िया विद्रोह का नेतृत्व किया। इन्होंने अंग्रेज ठेकेदारों द्वारा बिना अनुमति के जंगल काटकर खेत तैयार करने तथा छोटा नागपुर क्षेत्र से संथालों को लाकर बसाने का विरोध किया। इन्हें भागलपुर जेल में 6 मई 1807 को फांसी दे दी गई थी। आंसर की में यहाँ पर ऑप्शन डी दिया हुआ है, तो आप लोग एक बार ज़रूर चेक कर लेंगे। ओके, नेक्स्ट है, झारखंड में काइनाइट का सबसे बड़ा भंडार कहाँ है? क्रायोनाइट नहीं होगा यहाँ पर, काइनाइट। राइट आंसर इस क्वेश्चन का होगा ऑप्शन डी, लप्सा या फिर लिप्सा बुरू हो जाएगा। महाधिवक्ता सदन में मतदान कर सकता है, ये स्टेटमेंट सही है या गलत है हमें बताना है। तो महाधिवक्ता सदन में मतदान कर सकता है, ये जो स्टेटमेंट है ये गलत है। तो देखो, महाधिवक्ता को राज्य विधानसभा की बैठक या उस उसके द्वारा गठित समिति की बैठक में भाग लेने का अधिकार होता है। ओके, फर्स्ट हमारा करेक्ट आंसर होगा। राज्य के किस जिले में शताब्दी स्टेडियम स्थित है? राइट आंसर होगा ये रांची जिले में स्थित है। अगला हमारा प्रश्न है, भारत के किस राज्य में मुख्यमंत्री जन वन योजना वृक्षारोपण शुरू की गई? इसके तहत किसानों को पौधों के लिए 50% अनुदान दिया जाता है। तो ये कौन से राज्य में ये योजना शुरू की गई है? तो ये झारखंड राज्य हो जाएगा। झारखंड राज्य में झूमर गीत किस अवसर पर गाया जाता है? तो यहाँ पर पर्व त्योहार के अवसर पर झूमर गीत को गाया जाता है, जैसे कि तीज हो गया, कर्मा हो गया, जितिया, सोहराय आदि पर्व के अवसर पर झूमर गीत गाया जाता है। झारखंड में धूबिया किसको कहा जाता है? विवाह, चित्रकारी, गीत या फिर नृत्य को? तो यहाँ धूबिया जो है ना, ये नृत्य को कहा जाता है। अगला हमारा प्रश्न है, कौन से स्वतंत्र उम्मीदवार झारखंड के मुख्यमंत्री रहे हैं? यानी कि स्वतंत्र उम्मीदवार कहा जा रहा है ना, ध्यान से थोड़ा पढ़िएगा इसको। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, ये निर्दलीय मुख्यमंत्री मधु कोड़ा रहे हैं और इनका कार्यकाल जो टेन्योर है वो है फोर्टीन सितंबर से ले फोर्टीन सितंबर 2006 से लेकर के 27 अगस्त 2008 तक रहा है। निर्दलीय, ये मतलब स्वतंत्र निर्दलीय मुख्यमंत्री रहे हैं मधु कोड़ा। अगला हमारा प्रश्न है, रांची में जगन्नाथ मंदिर कब बनाया गया? तो ठाकुर एनी शाह के द्वारा 1691 में जगन्नाथ मंदिर का निर्माण करवाया गया था और ठाकुर एनी शाह जो है ना नागवंशी राजा हैं।
पीटीजी डाकिया योजना का मकसद प्रदान करना है, क्या है? तो पीटीजी को मुफ्त चावल देना। अगला हमारा प्रश्न है, बालको की स्थापना हुई थी, कब की गई थी? तो ये 1948 में। छोटा नागपुर में कौन सी मिट्टी प्रमुख है? यानी कि यहाँ पर किस टाइप की मिट्टी पाई जाती है? लाल है, खारी मिट्टी, काली मिट्टी, जलोढ़ मिट्टी। करेक्ट आंसर होगा यहाँ पर लाल मिट्टी पाई जाती है। लाल मिट्टी के बहुलता है। और जबकि जलोढ़ मिट्टी जो है ना झारखंड में पाई जाने वाली नए वर्ग की मिट्टी है और इस मिट्टी में मिट्टी परिच्छेदिका का विकास नहीं होता, इस टाइप से यहाँ पर लिखा हुआ है। तो आप लोग को यहाँ याद रखना है कि लाल मिट्टी पाई जाती है। और काली मिट्टी किस साइड में पाई जाती है? तो ये संथाल परगना वाला जो क्षेत्र है ना उस साइड में। त्योहारों के निम्नलिखित समूह में कौन सा आदिवासी समूह समूहों के बीच मनाया जाता है? राइट आंसर इस क्वेश्चन का होगा ऑप्शन फर्स्ट सरहुल, गन्ना, धागू और मोध। अगला प्रश्न है, अच्छा तो यहाँ राजमहल के साइड में जो है ना ये काली मिट्टी पाई जाती है। ओके, नेक्स्ट है, राजमहल पहाड़ियों में निम्न में से कौन सी मिट्टी अधिकतम मात्रा में पाई जाती है? जस्ट अभी मैं आपको इसका आंसर बताई, तो ये कौन सी मिट्टी होगी? काली मिट्टी। कहाँ है काली मिट्टी? यहाँ पर पाई जाती है, है ना। काली मिट्टी जो है ना क्ले युक्त होती है और इसमें जल धारण करने की क्षमता अधिक होती है। अगला प्रश्न है, आदिवासी गांव में होकर का काम क्या है? होकर होगा, यहाँ पर हकार दिया हुआ है, तो होकर का काम होता है सूचना सूचना के प्रचार के लिए। कहाँ पर दिया हुआ है ये? Option B, sorry A. Next है, प्रकाश तातिया झारखंड उच्च न्यायालय के देश न्यायाधीश रहे हैं, कौन से स्थान के रहे हैं? तो ये आठवें स्थान के। झारखंड के पूर्व में कौन सा राज्य स्थित है? कई बार मैं आपको ये बताई हूँ, तो पूरब साइड में ये पश्चिम बंगाल है। तो इस साइड से ऐसे अगर हम उसको देखें, झारखंड के पूरब में यहाँ पर वेस्ट बंगाल है, यहाँ पर बिहार है, ओडिशा है, यहाँ छत्तीसगढ़ है और इस साइड में यूपी यूपी है। ओके, और गढ़वा जिला जो है ना ये यूपी से बाउंड्री शेयर करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, निम्न में से कौन सी भाषा झारखंड में बोली जाती है? गढ़वाली, उड़िया, असमी या फिर बंगाली। तो जैसे मैं आपको अभी बताया कि यहाँ पर बिहार है, यहाँ वेस्ट बंगाल है, यहाँ ओडिशा और छत्तीसगढ़ यूपी है।
तो यहाँ पर कई प्रकार की भाषा बोली जाती है, है ना। आप अगर इस साइड के ज़िलों में जाएंगे तो यहाँ पर आपको बंगाली सुनने को मिलेगा और दक्षिण की ओर अगर आप आएंगे तो उड़िया सुनने को मिलेगा, इधर मगही वगैरह भाषा सुनने को मिलेगा। लेकिन हम लोग को ऑप्शन के अकॉर्डिंग यहाँ पर एलिमिनेट करते हुए चलना है। तो सबसे ज़्यादा वैसे माना जाता है कि ये बंगाली भाषा बोली जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे अधिक हिंदी बोली जाती है उसके बाद में। ओके, नेक्स्ट है, खरकई नदी कहाँ देश में गिरती है? कहाँ गिरती है? तो खरकई नदी स्वर्ण रेखा नदी पर गिरती है और खरकई नदी और स्वर्ण रेखा नदी के संगम स्थल पर या फिर इसके साइड में जमशेदपुर शहर स्थित है। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा झारखंड की कला के रूप में है? तो ये सोहराई जो है ना झारखंड का एक आर्ट है। वेदों के पदों में असुर जनजाति का उल्लेख उनकी देश के लिए किया जाता है, तो वीरता और कर्तव्य के लिए। जनगणना 2001 के अनुसार निम्न में से कौन सी जनजातियों का कुल मिलाकर लिंग अनुपात राष्ट्रीय औसत से अधिक है? तो ये कौन सी जनजाति होगी? मुंडा और संथाल। अगला हमारा प्रश्न है, झारखंड राज्य खेल संवर्धन सोसाइटी एक संयुक्त पहल है। करेक्ट आंसर होगा सेंट्रल कोल फील्ड्स लिमिटेड और राज्य सरकार की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, झामुमो झारखंड की सरकार में किस दल के साथ गठबंधन में नहीं है? तो आंसर की में यहाँ पर दिया हुआ है कि ऑप्शन डी वाला, एलजेपी और भाजपा के साथ, है ना। और जहाँ भी आपको थोड़ा सा डाउट लगे ना तो आप लोग रीचेक कर लीजिएगा, क्योंकि मुझे भी नहीं पता होता है कि इसका आंसर गलत है या सही है, क्योंकि जो भी मैं अभी वीडियो बना रही हूँ इससे पहले थोड़ा सा मैं क्वेश्चन को देखती हूँ, फिर जो एक्सप्लेनेशन होता है उसको देख लेती हूँ, तो मुझे भी पता नहीं चल पाता है कि गलत है या सही है। तो आपको अगर गलत लगता है तो एक बार कमेंट सेक्शन में बता देंगे, मैं उसको देख लूँगी। ओके, नेक्स्ट है, और मुझे टाइम भी नहीं मिल पाता है क्योंकि कॉलेज जाना होता है ना डेली, दस से चार कॉलेज में रहना होता है, तो तो एक बार आप लोग बता दीजिएगा मुझे। नेक्स्ट है, झारखंड में राजमहल पहाड़ियों में कौन सी प्रमुख जनजाति वास करती है? राइट आंसर होगा इसका ऑप्शन फर्स्ट, सौरिया पहाड़िया। और ये जो सौरिया पहाड़िया है ना, प्रजाति के दृष्टि से इन्हें प्रोटो ऑस्ट्रेलॉइड श्रेणी में रखा गया है और इनकी बोली मालतो है जो द्रविड़ भाषा परिवार से रिलेटेड है। बिहार पुनर्गठन बिल को पारित किया गया है। तो देखो ये तो 2000 से पहले ही होगा, 15 नवंबर 2000 को यहाँ पर झारखंड राज्य का गठन हुआ। तो आप लोग इसको एक बार चेक कर लीजिएगा, है ना, क्योंकि 2 अगस्त 2000 को लोकसभा से पारित हुआ था, तो बिहार राज्य पुनर्गठन विधेयक 2000 को ही हुआ था, तो डेट एक बार आप लोग देख लेंगे। मुंडा दुरंद यहाँ पर दिया हुआ है, शायद दुरंग होगा। कब प्रकाशित हुई थी, पब्लिश कब किया गया था इसको, तो 1942 में। कोडरमा बिहार के किस जिले को स्पर्श करता है? तो कोडरमा जिला जो है अभ्रक नगरी के नाम से हम लोग इसे जानते हैं, है ना। और ये बिहार के देखो पूरब की साइड में ये गिरिडीह जिला पड़ता है जो कि झारखंड में है, पश्चिम में ये गया जिला पड़ता है और उत्तर में नवादा जिला पड़ता है। यानी कि कोडरमा जिला जो है इसके पूरब में, पूरब में हाँ पूरब में तो गिरिडीह हो जाएगा, तो पश्चिम में यहाँ पर गया जिला और उत्तर में नवादा जिला को ये टच करता है। और ये दोनों ही कहाँ पर हैं, बिहार में स्थित हैं। तो आंसर मैं इसको छोड़ दे रही हूँ, आप लोग मैप को देखेंगे और इसका सही आंसर करेंगे। बन्ना उत्सव मुख्य रूप से किसके लिए मनाया जाता है? ये पर्व जो है पशुओं के लिए। नेक्स्ट है, झारखंड में एलिफेंट रिजर्व कहाँ पर है? आंसर यहाँ पर दिया हुआ है ऑप्शन डी सिंहभूम, पूर्वी सिंहभूम में भी हो सकता है यहाँ पर। अगला प्रश्न है, झारखंड में लागू की गई मुख्यमंत्री जन वन योजना का उद्देश्य क्या है? तो इसका मेन पर्पस जो है ना, जनसंख्या और पर्यावरण के बीच में संतुलन बनाए रखना है। Option first correct answer. Next question कहाँ है ये? खरकई नदी देश से निकलती है, कहाँ से? तो ये सिमलीपाल से निकलती है और स्वर्णरेखा नदी की प्रमुख सहायक नदी भी है। झारखंड राज्य खेल संवर्धन सोसाइटी का मिशन है ये ओलंपिक स्वर्ण। ऑप्शन फर्स्ट करेक्ट आंसर हो जाएगा। 40 Questions कंप्लीट होते हैं, आप अपना स्कोर बता दीजिएगा और इस सेशन को अपने फ्रेंड्स में भी शेयर कर दीजिएगा। मैं ट्राई करूँगी कि दो प्रैक्टिस सेट जो झारखंड जीके के हैं ना, क्योंकि ये स्कोरिंग सब्जेक्ट भी है और झारखंड का एग्ज़ाम हो रहा है तो हम सभी को झारखंड के बारे में नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है। तो आप लोग प्रैक्टिस सेट्स को लगाते रहिएगा और मैं ट्राई करूँगी कि दो प्रैक्टिस सेट्स अपलोड करूँ एक दिन में, वो भी झारखंड जीके के, और अदर तो होते ही रहेंगे, जैसे सामान्य अध्ययन हो गया, समान्य विज्ञान हो गया। ओके, तो फिर सेशन को शेयर कर देना और जो भी यहाँ पर आपको लगता है कि मेरे से गलत आंसर बताया गया तो आप लोग करेक्ट आंसर कमेंट करके बता देंगे मुझे।